Hi guys welcome back to Danya Anam vlogs कैसे हैं आप सब? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम जा रहे हैं आई एक्सटेंशंस कराने। जी हाँ सही सुना आपने आई एक्सटेंशन तो इसका चार्ज जो रहता है, वो रहता है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से स्टार्ट होता है क्लासिक में और थर्टी फाइव हंड्रेड तक रहता है पूरा फुल। अगर आपको फुल हाइब्रिड या फुल मेगा वॉल्यूम चाहिए तो वो थर्टी फाइव हंड्रेड तक जाता है, अदरवाइज़ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से स्टार्ट है। तो हमने उनको बोला था हमें मेगा वॉल्यूम चाहिए। आज आपको दिखाने वाली हूँ कि लग, अभी मेरी लैशेस कैसी हैं और लगने के बाद आई लैश एक्सटेंशन होने के बाद क्या रिज़ल्ट आएगा। और मैं आपको ये भी दिखाऊँगी कि कितने दिन तक ये स्टे करती हैं और कितने दिन बाद ये निकलना स्टार्ट हो जाती हैं। हराम है, हलाल है, ये क्वेश्चंस भी आने वाले हैं कि is it halal is it haram। तो मैं आपको सभी कुछ इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्टे ट्यून। तो अब हम निकल जाते हैं आईलैश एक्सटेंशंस के लिए। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आने वाली है।
तो इससे पहले आप लोग कमेंट करें, मैं आपको बता दूं ये पहले की वीडियो है, रमज़ान की वीडियो नहीं है। रमज़ान में हम लोग कहीं नहीं जाते हैं, ठीक है। तो पहले उन्होंने दानिया का फेस क्लीन किया, फिर उसके नीचे लगाया hydra gel so that under eyes को हाइड्रेशन मिले। फिर इन्होंने कुछ टेपिंग्स वगैरह की हैं, देन ये प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं लैशेज़ लगाने का। तो बता दूँ एक बंदे को ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मिनट्स लगते हैं, आप एक बंदे का ट्वेंटी फाइव मिनट्स मान के चलिए। तो दानिया को भी मेगा वॉल्यूम चाहिए थी और कैट आइज़ चाहिए थी, तो उसके अकॉर्डिंग ये दानिया की आंखों पर वर्क कर रहे हैं। फिर ये मिरर से चेक करते रहते हैं। तो फाइनली दानिया की आइज़ हो गई हैं, तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा प्रिटी लग रही हैं। तो ये दानिया अपनी आइज़ को फ़ैन कर रही है क्योंकि बंद किए किए ना काफ़ी वो ईचिंग और जलन थोड़ी सी हो जाती तो फ़ैन से कूलिंग इफ़ेक्ट देना पड़ता है। तो उसके बाद मेरी चांस आई है, अब मे, मेरे साथ भी सेम यही प्रोसेस हुआ है और मुझे भी ये मेगा वॉल्यूम दे रहे हैं। अगर आप किसी प्रोफेशनल से कराएंगे तो आपको बिल्कुल भी पिंच नहीं होगा और आपको नींद आ जाएगी, और अगर कोई अनप्रोफेशनल होगा तो वो आपको ये चुभाता ही रहेगा और आपको बड़ी तकलीफ़ भी होगी। तो ध्यान रहे प्रोफेशनल से ही करा।
तो दोस्तों मैं रात एक्सटेंशंस करा कर आई हूँ, मैंने कराई है मेगा वॉल्यूम क्योंकि मेरी आई लैशेज ऑलरेडी लंबी हैं तो मुझे मेगा वॉल्यूम ही मेरे ऊपर अच्छी लगेगी। Volume plus cat eye look दिया है। तो गाइज मैं आपको इस वीडियो के थ्रू यही बताना चाह रही हूँ कि अगर आपको करवानी है तो प्रोफेशनल से ही करवाना। बहुत सारे क्वेश्चंस मुझे मिले हैं आई लैश एक्सटेंशंस को लेकर। सबसे पहली बात, किसी ने मुझसे पूछा है कि क्या ये हलाल है या हराम है। तो मुझे जो लगता है, मुझे औरों का नहीं पता वो आपको क्या गाइडेंस देंगे, पर मुझे लगता है ये प्रॉपर हलाल ही है क्योंकि कोई चीज़ haram तभी होगी कि अगर वज़ू का पानी उस पर ना लगेगा कि हम वज़ू कर रहे हैं, जैसे नेल एक्सटेंशंस में है, कहते हैं कि पानी, वज़ू का पानी नहीं जाता तो वो haram हो जाएगी, नमाज़ नहीं होगी। बट आईलैश एक्सटेंशन में ऐसा कुछ नहीं है, ये एक बाल के ऊपर ही ये दूसरा बाल उन्होंने लगाया है। तो जब मैंने अपना, जब मैंने वज़ू करी और अपना फेस वॉश किया तो मेरी एक आईलैश एक्सटेंशन भीगी हुई थी, तो it's Halal, तो आप ये करा सकते हैं।
मगर आपको वो करना पड़ेगा कि आपका जो बाल लगा है वो सुअर का बाल ना हो।
<laughs>
ये आप मेक श्योर करें।
हाँ, तो आप मेक श्योर करें कि जो हेयर है वो वो किस चीज़ का है। एंड सेकंड थिंग, अगर आपका इंटेंशन सही है तो ये Halal ही है। अगर आपकी इंटेंशन है तो जाहिर सी बात है वो तो हर चीज़ के लिए है। फिर मेरे पास एक और क्वेश्चन आया कि इसको लगाकर आंखों पर वज़न तो नहीं होता, तो बताना चाहूँगी मुझे तो बिल्कुल भी वज़न नहीं लग रहा है। मेरा एक्सपीरियंस है कि मुझे बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है कि अगर मैं अपने दिल में सोच रही हूँ कि मैंने अपने एक्सटेंशंस लगवाए हैं तो फील हो रहा है कि हाँ एक्सटेंशंस हैं, बाकी मुझे बिल्कुल भी वज़न नहीं हो रहा है आंखों पर। कुछ लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, सेंसिटिव यानी कि अगर मैं अपनी ब्राइड्स पर या किसी क्लाइंट पर बहुत हल्की लैशेस भी लगा देती हूँ ना, तो वो ऐसा रिएक्ट करते हैं कि कि बहुत वज़न दिख रहा है और मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, मुझे वज़न लग रहा है, बस आप हटा के मस्कारा ही लगा दो। तो उन लोगों के लिए तो ये बिल्कुल भी नहीं बनी है आईलैश एक्सटेंशन, क्योंकि जाहिर सी बात है एक्सटेंशंस लगाएंगे तो थोड़ा तो फील होता ही है। तो जो लोग Eyelashes कैरी करने में कंफर्टेबल है, जो लोग लैशेस भी लगाते हैं, मिंक लैशेस भी लगाते हैं और वो कंफर्टेबल होते हैं, तो उन लोगों के लिए बिल्कुल कंफर्टेबल है। जो लोग बहुत सेंसिटिव, एक्स्ट्रा सेंसिटिव लोग होते हैं जिनको इतना सभी वज़न बर्दाश्त नहीं होता अपनी आंखों पे, तो ये उनके लिए बिल्कुल भी नहीं है, वो ये फिर उनको परेशान ही करेगी। कितने दिन तक ये स्टे करेगा गाइस, डिपेंड करता है आपकी ग्रोथ के हिसाब से, आपकी Eyelashes कितनी स्ट्रॉन्ग है। हम कभी-कभी देखते हैं हमारी नॉर्मल Eyelashes भी कभी-कभी फॉल आउट हो जाती हैं, जिसको हम विश भी बोलते हैं। तो अगर आपकी लैशेस का फॉल आउट जल्दी जल्दी होता है तो आईलैश एक्सटेंशंस भी उसके साथ आपकी फॉल आउट होती रहेंगी। बट मिनिमम डेज का जो टाइम ये स्टे करती है वो ट्वेंटी फिफ्टीन ट्वेंटी डेज तक रहता है। इनकी बहुत ज़्यादा केयर करेंगे, पानी का ध्यान रखेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालेंगे रात को सोने में, उठने में, मस्कारा अवॉइड करेंगे, तो ये एक महीने चल जाएंगे। अदरवाइज फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज तो इनका रहता ही रहता है स्टे ड्यूरेशन। बाकी ये धीरे धीरे एक एक करके फॉल आउट होती रहती है।
तो बेसिकली मैं ये कहना चाहूँगी कि ये उन लोगों के लिए बेस्ट है, जैसे जिनके घर में शादियाँ हो रही हैं, एक हफ़्ते का लगातार फ़ंक्शन है, वो करा सकते हैं ईजिली डेली डेली आप लैशेज़ लगाने से बच जाओगे, एक हफ़्ते का फ़ंक्शन है, वो लोग आराम से करा सकते हैं। आई भी बहुत तरीके की आती है, एक तो आती है चुभने वाली जो सिंथेटिक होती है, एक आता है ह्यूम एक आता है नेचुरल हेयर जो बहुत सॉफ्ट होता है, जो क्लाइंट्स को बिल्कुल भी नहीं चुभता।
तो आई होप आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रही होगी। मुझे कमेंट में बताना कैसी लग रही है मेरी, मेरे ऊपर आई लैश एक्सटेंशन। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक कमेंट ज़रूर करना।